Hello everyone, I am Riddhi and you are watching Sky Is The Limit. So आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, तो वीडियो को अंत तक मस्ट देखना, क्योंकि online invigilation को लेके अभी एक यूनिवर्सिटी बोले हैं कि एग्जामिनेशन टाइम में online invigilation होगा। कौन से यूनिवर्सिटी क्या बोल रहे हैं डिटेल्स में हम लोग जानेंगे। उसके साथ makaut का odd semester exam process भी अनाउंस हो गया है, तो किस प्रोसेस से आपका एग्जामिनेशन होगा, एमसीक्यू होगा या नहीं, ये भी हम लोग इस वीडियो में डिटेल्स में डिस्कस करेंगे। तो वीडियो को अंत तक देखिए और अगर इस चैनल पर नए हैं चैनल को डेफिनेटली करना सब्सक्राइब। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो आप देख सकते हैं ये जो नोटिस है ये आया है makaut का साइट में। तो makaut की तरफ से क्या बोला जा रहा है सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं। Notice on online exam process for end semester odd, actually odd जो semester है, odd end semester exams 2020-21। Appropriate authority of the university has announced that has decided to hold end semester examination for odd semester 2020-21 in online mode in view of COVID-19 pandemic situation. The examination would be in multiple choice question, मतलब MCQ based question ही आपका होगा। There would be 30 questions of 1 marks, 30 question रहेगा एक मार्क्स का and 20 question आपका रहेगा दो मार्क्स का, जो कि क्लियरली यहाँ पे बोला गया है। और आपका जो डिफिकल्टी लेवल हो या फिर आपका मॉड्यूल कहां से कहां से रहेगा, पूरा सिलेबस मिला के ही आपका क्वेश्चंस रहेगा। टोटल टाइम आपका 90 मिनट्स आपको दिया जाएगा, मतलब डेढ़ घंटा टाइम ओनली आपको मिलेगा। Eligible students of regular and backlog candidates are whom admit card would be issued after successful completion of form fill up process. मतलब form fill up process आपका complete हो जाने के बाद आपका admit card भी generate हो जाएगा। Would be able to appear in the online exam. जिनका form fill up होगा, जिनका admit card issue होगा, वही admit card लेके examination में दे पाएंगे। ये सब कुछ आपको login में मिल जाएगा, student login जहां पे आपका है। There should not be presence of additional personnel and other devices for appearing in the examination. However, they can keep blank pages and pen and pencil for rough work or calculation. There would be technical support during the examination. मतलब आपको टेक्निकल सपोर्ट तो दिया जाएगा और आपको कोई भी, आपके पास में कोई भी नहीं रहना चाहिए, आपको अकेला एग्जामिनेशन देना है एंड कोई भी आपका अदर डिवाइस जो एग्जामिनेशन के लिए आप यूज कर रहे हैं वो छोड़ के आपके पास नहीं रहना चाहिए। अगर पकड़ा गया तो हो सकता है आपका पेपर कैंसिल कर दिया जाए। तो ये आपको ख्याल में रखना है कि आपके सामने कोई भी अदर डिवाइस या फिर अदर पर्सनल, मतलब कोई भी और आपके पास नहीं रहना चाहिए। नेक्स्ट आपका, if any student is unable to appear in online exams due to the devi-, due to device or connectivity issue, क्योंकि सभी के पास तो लैपटॉप और डेस्कटॉप नहीं है, तो अगर किसी के पास कनेक्टिविटी इशू है तो उनके लिए क्या बोला जा रहा है, they are advised to get support from the respective colleges well in advance. मतलब अगर आपके पास लैपटॉप या फिर कंप्यूटर नहीं है, आप पहले से ही अपना जो कॉलेज है, कॉलेज के आप कॉलेज को पूछ लीजिए कि आपको हेल्प करने के लिए, या फिर आपको एकदम अगर प्रॉब्लम हो रहा है तो कॉलेज में जाके भी आप एग्जाम दे पाएंगे, कॉलेज आपको वो मैनेज करेंगे। पर आपको लैपटॉप या फिर डेस्कटॉप में ही आपको एग्जामिनेशन देना है विथ एनेबल्ड वेबकैम। आपको वेबकैम ऑन करके ही एग्जामिनेशन देना है। आपका इंटरनेट स्पीड भी एडिक्वेट रहना पड़ेगा, मतलब ठीक ठाक इंटरनेट स्पीड भी आपका रहना पड़ेगा। तो यहाँ पे क्लियरली बोला गया अभी makaut ऐसा एक यूनिवर्सिटी है west bengal का पहला जो क्लियरली बोल रहे हैं वेबकैम ऑन रख के ही एग्जामिनेशन होगा, online examination without webcam examination नहीं दिया जा सकता। तो आपको अगर आपके पास कनेक्टिविटी है, अगर आपके पास लैपटॉप है तो आप दीजिए ऑनलाइन में घर पे बैठ के, और अगर आपके पास नहीं है तो कॉलेज से कांटेक्ट कीजिए, कॉलेज आपके लिए इंतजाम करेगा, पर ऑनलाइन में ही आपको देना पड़ेगा, एमसीक्यू बेस्ड देना पड़ेगा। और आपको सबसे बड़ा बात जो है वेब कैम ऑन रख के ही आपको एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। ये एक बहुत ही ज़्यादा प्रेशर अभी स्टूडेंट्स के ऊपर दिया जा रहा है। और ऑनलाइन एग्जामिनेशन अभी सिर्फ makaut ही ऐसा यूनिवर्सिटी है जो बोले हैं online invigilation होगा। तो एक बहुत ही ज़्यादा स्टूडेंट्स को अभी प्रॉब्लम फेस करना पड़ेगा, स्टूडेंट्स और भी अभी हार्ड वर्क करना पड़ेगा स्टूडेंट्स को, क्योंकि ना कोई डिवाइस यूज़ कर पाएंगे एग्जाम टाइम में, ना किसी के पास बैठ के एग्जाम दे पाएंगे, क्योंकि बहुत सारे टाइम में क्या होता है स्टूडेंट्स ग्रुप बना के एक साथ एग्जाम देते हैं, वो भी नहीं पॉसिबल है। कोई अदर डिवाइस भी आप एग्जाम के सामने यूज़ कर नहीं पाएंगे और कैमरा आपका वेब कैम आपका ऑन रहेगा। ये क्लियरली बोला गया है makaut के तरफ से, तो कोई भी चीटिंग आप नहीं कर पाएंगे। If any student is unable to appear in examination due to, uh, device connectivity or issue, यह तो मैंने आपको बता दिया। Disconnection or reconnection if any would be taken care by the software and already answered questions would remain saved in the cloud system. तो अगर आपका डिस्कनेक्शन या फिर रिकनेक्शन हुआ तो आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, जो जो आपने सेव करके रखा है वो ऑलरेडी आपका सेव रहेगा। फिर से जब आप ओपन करेंगे आपका डायरेक्ट वहां से ही ओपन होगा, पर टाइम आपका रिड्यूस हो जाएगा, दो तीन मिनट चार मिनट जितना आप, आ, वो डिस्कनेक्ट को फिर से कनेक्ट करने के लिए यूज करेंगे टाइम आपका रिड्यूस होगा, पर आपका जो सेव्ड पेपर था, सेव्ड जितना तक आपने सॉल्व किया था उतना तक आपका सॉल्व रहेगा। Appropriate technical measures are to taken, uh, to prevent malpractice during examination. तो अप्रोप्रिएट आपका टेक्निकल मेजर्स भी लेना पड़ेगा। In order to make students familiar with the online examination system, mandatory mock test based on general questions session आपका देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है। मतलब जो फिफ्थ semester के स्टूडेंट्स हैं उनका स-, जो 27 तारीख है, 27, अ, फरवरी को उनका एक एग्जामिनेशन होगा सैटरडे को आपका 11 बजे से 1 बजे तक। फिर सेवेंथ semester के लिए भी 27 तारीख को 3 बजे से 5 बजे तक। उसके बाद थर्ड semester को 11 बजे से 1 बजे तक, वो है आपका फर्स्ट मार्च। एंड नेक्स्ट आपका फर्स्ट semester के स्टूडेंट्स के लिए एक तारीख को ही मार्च का मंडे को वो होगा आपका 3 बजे से 5 बजे तक। तो ये आपका एग्जामिनेशन टाइम दिया गया है, इसको किसके लिए दिया गया है, ये आपका मैंडेटरी मॉक टेस्ट है। मतलब एक मॉक टेस्ट के माध्यम से वो भी देखेंगे कि आप कैसे एग्जाम दे सकते हैं और आपका ये मैंडेटरी है, आपको देना ही पड़ेगा आपको फेमिलियर करने के लिए एग्जाम प्रोसेस के साथ। तो आप इजीली जाइए, इसको नंबर आपको कैलकुलेट नहीं होगा, जस्ट एक मॉक टेस्ट है, आप सिर्फ प्रैक्टिस करेंगे कि कैसे आपका एग्जामिनेशन है, क्या क्या आपको ख्याल में रखना है एग्जामिनेशन टाइम के अंदर। तो ये इसके लिए यहाँ पे डेट दिया गया है। आपको कहाँ से मिलेगा, आपका लॉगिन आईडी में ही सत्ताईस तारीख को जो फिफ्थ सेमेस्टर के स्टूडेंट्स हैं उनको मिल जाएगा, सेवन्थ को भी मिल जाएगा, and third and first semester के जो स्टूडेंट्स हैं उनको मार्च एक तारीख में उनके स्टूडेंट्स लॉगिन करने के टाइम में ही उनको मिल जाएगा। वहां पे एक नया ऑप्शन जहां क्लिक करके वो इजीली एग्जामिनेशन दे पाएंगे। तो अभी makaut ऐसा एक आप बोल सकते हैं यूनिवर्सिटी है जो एमसीक्यू एग्जाम भी ले रहे हैं, उसके साथ online invigilation भी अभी हो रहा है makaut के अंदर। अदर यूनिवर्सिटीज online invigilation नहीं करेगा तो आप लोगों को टेंशन लेने का जरूरत नहीं है, क्योंकि ऑलरेडी notice publish कर दिया गया है। makaut का डेट अभी तक अनाउंस किया नहीं गया है कि किस सेमेस्टर का कब क्या एग्जाम होगा, पर यहाँ पे क्लियरली बोल दिया जा रहा है makaut की तरफ से। आप देख सकते हैं यहाँ पे कि आपका एमसीक्यू बेस्ड एग्जामिनेशन होगा। यहाँ पे बोला जा रहा है आपका लैपटॉप और डेस्कटॉप में एनेबल्ड वेबकैम के साथ आपको एग्जाम देना पड़ेगा। और यहाँ पे आपका बोला जा रहा है कि आपका जो ये एग्जामिनेशन है, ये एग्जामिनेशन आपका होगा आ, कब से होगा, बारह तारीख से आपका छब्बीस तारीख के अंदर होगा मार्च का। पर आपका मॉक टेस्ट जो है सत्ताईस तारीख को फिफ्थ एंड सेवेंथ एंड एक तारीख को थर्ड एंड फर्स्ट सेमेस्टर के स्टूडेंट्स का एग्जामिनेशन लिया जाएगा। और भी अगर कोई ऑनलाइन सपोर्ट लेना है तो आप डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं कॉलेज से, आपको वहां पे प्रोवाइडर नंबर प्रोवाइड किया जाएगा, हेल्पलाइन नंबर। तो अगर कोई प्रॉब्लम है एग्जामिनेशन टाइम में तो आप हेल्पलाइन नंबर से हेल्प भी ले पाएंगे। तो यही था आज का वीडियो। वीडियो कैसा लगा डेफिनेटली कमेंट करके बताना। वीडियो अच्छा लगे तो कर देना लाइक एंड शेयर, और अगर इस चैनल पर नया है चैनल को डेफिनेटली करना सब्सक्राइब। तो चलिए आज के लिए इतना ही, बहुत जल्दी नए वीडियो के साथ फिर से आप लोगों से मुलाकात होगी, तब तक के लिए बाय बाय।